नमस्कार प्यारे किसान भाइयों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel technical farming Gyan में। दोस्तों, कौन किसान है जो नहीं चाहता कि उसकी गेहूं की फसल इस बार बेहतर उत्पादन दे? आपको एक बात ध्यान रखनी है, बेहतर उत्पादन तभी मिलेगा जब आपके खेत में पौधों में ट्रिलिंग ज़्यादा होगी, फुटाव ज़्यादा होगा। बम्पर फुटाव बम्पर पैदावार का आधार होता है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में यही जानेंगे कि कैसे आप अपने गेहूं की फसल में बेहतर फुटाव, बम्पर फुटाव करा लें। उन फर्टिलाइज़रों के बारे में बात करेंगे, उन उत्पादों के बारे में बात करेंगे जो आपको बेहतर फुटाव देने वाला है। सामान्य तौर पे आपने देखा होगा एक पौधे से छः से आठ की संख्या में फुटाव होता है। यदि यही फुटाव पंद्रह से बीस हो जाए तो आपको बम्पर उत्पादन लेने से कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों, इसकी शुरुआत हो जाती है बुबाई से ही। यदि आप एनपीके के साथ बुबाई कर रहे हैं तो उसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास आपको उपलब्ध हो जाती है। और दूसरे जो तत्व दो हो गए, सल्फर और जिंक, ये पांच तत्व मिलकर आपके गेहूं के उत्पादन को बढ़ाते हैं। कुछ किसान भाई डीएपी या फिर एसएसपी से अपने खेत में गेहूं की बुवाई करते हैं। एसएसपी में ना ही तो नाइट्रोजन होती है और ना ही पोटास होती है। ठीक वैसे ही डीएपी के अंदर पोटास की मात्रा शून्य होती है। तो इन दो जो उत्पाद हैं, आप यहाँ पे एसएसपी में नाइट्रोजन और पोटास बढ़ा लें और डीएपी में पोटास बढ़ा लें, तब आपको अलग से जो तत्व देने होंगे वो सल्फर और जिंक। एसएसपी के केस में सल्फर और जिंक आपको उपलब्ध हो जाएंगे, डीएपी में नहीं होते हैं और ना ही होते हैं एनपीके में। दोस्तों, जिंक के केस में आप एक बात हमेशा ध्यान रखिए, यदि आपने पूर्ववर्ती फसल में यानी एक वर्ष में किसी भी फसल के अंदर जिंक को लगाया है तो फिर उसे गेहूं में देने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जिंक एक बार वर्ष में लगाई जाती है। दोस्तों, अब बात करते हैं बुवाई के बाद हमें क्या देना है प्रथम यूरिया या प्रथम सिंचाई के समय जो आपकी ट्रिलिंग अच्छे से हो। तो सबसे पहले आप अपने खेत में माइक्रोराइजा का प्रयोग कर सकते हैं। इसकी क्षमता ये होती है कि जो अघुलनशील रूप से डीएपी, एनपीके या अन्य फर्टिलाइज़र आपने जो पहली फसलों में यूज किए हैं, कुछ भाग अघुलनशील होकर के खेत में पड़ा रहता है, तो माइक्रोराइजा उसे घुलनशील बना करके पौधे तक उपलब्ध करा देते हैं और भूमि में प्राकृतिक रूप से जो तत्व होते हैं उन्हें भी जो है पौधे को दे देते हैं, जिससे पौधे में बेहतर फुटाव होता है, बेहतर ग्रोथ होती है और हमारी फसल अच्छे से ग्रोथ करेगी, जिससे हमें उत्पादन बेहतर मिलेगा। दूसरे जो उत्पाद हैं जैसे humic acid based, seaweed based, amino acid based जो उत्पाद आते हैं, जैसे सागरिका हो गया, मुस्कान हो गया, या बहुत प्रकार के आपने देखे होंगे एंजाइम चल रहे हैं, जाइम चल रहे हैं, तो इस प्रकार के उत्पादों को यदि आप अपनी फसल में लगाते हैं तो वो आपको प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर के रूप में काम करते हैं और नाइट्रोजन के साथ जब आपको यानी यूरिया के साथ इसे देंगे तो एकदम से आपको फुटाव देखने को मिलेगा। बशर्ते आपको अच्छी कंपनी का चुनाव करना होगा। मार्केट में बहुत सी डंप कंपनियां चल रही हैं जो केवल बेचती हैं उत्पाद, लेकिन उसका रिजल्ट नहीं मिल पाता है। तो अच्छी कंपनी का कोई भी उत्पाद ग्रेनुअल्स के रूप में, जिसमें सीवीड्स, ह्यूमिक एसिड वगैरह हों या माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हों, ऐसा कोई भी उत्पाद आप दे दीजिए प्रथम यूरिया के साथ, तो आपको देखने को मिलेगा कि बम्पर उत्पादन मिलेगा, क्योंकि बम्पर ट्रिलिंग होगी ही। दोस्तों, पानी यानी सिंचाई जो होती है ये भी तय करती है कि आपकी गेहूं की फसल में ट्रिलिंग होगी या नहीं होगी। यदि आप लेट पानी लगाते हैं तो ट्रिलिंग का समय निकल जाता है। तो आप हमेशा ध्यान रखिए 22 से 30 दिन के अंदर अंदर आपको प्रथम सिंचाई करनी है, जिससे बेहतर ट्रिलिंग आपको मिले और बम्पर उत्पादन आपको मिले। तो दोस्तों, ये दो तीन बातें मैंने आपको बताई। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, आज के वीडियो में केवल इतना ही। नमस्कार।